Hello and welcome back everyone, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं Testy Codeiz channel. So guys, ये हमारे SQL tutorial का दूसरा पार्ट है और ये प्योर बिगिनर पर्सपेक्टिव से मैं बना रहा हूँ। तो जो भी बिगिनर्स हो उनके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है, क्योंकि आज से हम प्रैक्टिकल स्टार्ट करने वाले हैं, पहली चीज़। दूसरी चीज़, आप पेन कॉपी लेके बैठ जाओ, साथ ही साथ इसमें कुछ क्वेश्चंस निकलते जाएंगे जिसको आपको इंटरव्यू के पर्सपेक्टिव से आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, हम बढ़ते हैं अपने पहली स्लाइड की तरफ। तो सिंपली जब हम यहाँ पर नेक्स्ट स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं तो मैंने छोटा सा डेटाबेस लिखा है। डेटाबेस में सिंपल से लिखा है, a database is organised collection of data that structure into table, row, column and indexes. So as you know very well कि पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि जो हमारा एसक्यूएल का डेटाबेस है वो टेबुलर फॉर्म में होता है। उसका डेटा जितने भी होते हैं टेबुलर फॉर्म में होता है। और टेबुलर फॉर्म में की खासियत ही यही होती है कि रो एंड कॉलम के कंपोजिशन से बनते हैं, ठीक है, और साथ ही साथ उसमें कुछ इंडेक्सेस भी होते हैं। ओके, नाउ सेकेंड पॉइंट है, it help to user to find relevant information frequently. ये क्या करता है, यूज़र के इंफॉर्मेशन को फ्रिक्वेंटली फाइंड करता है, ठीक है। And it enable to the user to access manage record through the database very easily, ठीक है। ये क्या करता है, इनेबल करता है यूज़र को डेटाबेस मैनेज करने के लिए, एक्सेस करने के लिए और आसान हो जाता है, ठीक है, और बहुत ही आसानी से सारे रिकॉर्ड्स को फेच कर लेता है। नाउ थर्ड पॉइंट है यहाँ पर, usually each database SQL server store all file in the form of table. See, ठीक है, जो भी एसक्यूएल सर्वर से रिलेटेड जितने भी डेटाबेस हैं वो क्या करते हैं, टेबल के फॉर्म में सारा का सारा डेटा स्टोर करते हैं। ओके, सो नाउ अब हम बढ़ते हैं अपने एसक्यूएल सर्वर मैनेजर की तरफ और आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने SQL server manager man, management studio open कर रखा है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो Microsoft SQL server management studio. तो बेसिकली इसका नाम है एस एस एम एस, ठीक है, एसक्यूएल सर्वर मैनेजमेंट स्टूडियो। आप इसको यूट्यूब पे देख लेना, कोई भी बहुत सारे वीडियोज़ हैं, अच्छे अच्छे वीडियोज़ हैं, वहाँ पर आपको इंस्टॉलेशन के पूरा कंप्लीट प्रोसेस बताएं। आपको जो भी वर्जन डाउनलोड करना हो, इंस्टॉल करना हो, कर सकते हो। क्वेरी सब पे सेम चलेगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे आप देख सकते हो, सबसे पहले जब आप इसको ओपन करना तो डेटाबेस कनेक्ट करने का ऑप्शन आएगा, ठीक है। डेटाबेस कनेक्ट कर लेना। कनेक्ट करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको सिंपली ये न्यू क्वेरी है, इस पर क्लिक करोगे तो इस तरीके से टैब ओपन हो जाएगा। जब ये टैब ओपन हो जाएगा तो आपको सिंपली अब देखो, जैसे मुझे बनाना है कोई एक डेटाबेस, ठीक है। अब ये जब मैं डेटाबेस पे क्लिक किया हूँ तो यहाँ पे स्कूल है, टेस्ट डीबी है, ठीक है। अब हम यहाँ बनाने चल रहे हैं डेटाबेस, और डेटाबेस हम बनाएंगे कुछ अपने तरीके से। ओके, तो सबसे पहले तो यहाँ पर मैं जब भी कोई डेटाबेस आप बनाओगे तो उसके लिए क्रिएट कमांड यूज़ करोगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो होता है क्रिएट कमांड होता है, आप चाहे क्रिएट कीवर्ड बोल सकते हो, ठीक है। तो और एक चीज़ है, यहाँ पे कोई केस सेंसिटिव वाला लोचा नहीं है। आप चाहे स्मॉल लेटर में लिखो, चाहे आ, मतलब कैपिटल लेटर में लिखो, चाहे स्मॉल लेटर में, चाहे कैमल केस में, परफेक्ट है, सब पे ओके है, कोई दिक्कत नहीं, ये ऑटोमेटिक अंडरस्टैंड कर लेता है, ठीक है। सबसे अच्छी बात यही है। तो मैं यहाँ लिखता हूँ सिंपली, देखो क्रिएट, देखो और एक चीज़ जान लेना, जैसे मैंने लिखा क्रिएट, ये कौन से कलर का हो गया, ब्लू कलर का हो गया। अगर ब्लू कलर हो जाता है तो जान लेना इसकी प्री डिफाइंड की है वो, और अगर उससे रिलेटेड अगर आपको कुछ कोड करना है तो प्लीज़ ऐसा कुछ वर्ड चूज़ करो जिसमें आपको ब्लू लाइन, ब्लू कलर से वर्ड देखने को ना मिले, ठीक है। अगर ब्लू लाइन दिखता, ब्लू कलर में टेक्स्ट दिखता है तो समझ लो कि प्री डिफाइंड कीवर्ड कोई है जो कि हमारा SQL server management studio already इसको इसमें स्टोर्ड है। अगर उससे रिलेटेड आप कुछ कर रहे हो तो वो आपको एरर बाद में जनरेट कर सकता है, इसलिए ऐसा नाम दे जो कि आपका ब्लैक कलर में दिखे, ठीक है। ये एक छोटा सा ट्रिक है बिगिनर के पर्सपेक्टिव से, ठीक है, फिर से बोल रहा हूँ। नाउ अब यहाँ पे मैंने लिखा क्रिएट और दूसरा है यहाँ पे डेटाबेस, मैंने डेटाबेस दिया तब भी ब्लू आया। नाउ अब मैं यहाँ पे देने वाला हूँ टेस्ट डेटाबेस, देखो ये नहीं आ रहा, ठीक है, ये बिल्कुल भी नहीं आया। अब इसको मुझे रन कराना है तो सिंपली आप, आप यहाँ पे चाहो तो इसको सबसे पहले यहाँ पे एक पार्स का सिंबल है, अगर आप पार्स सिंबल करते हो तो डायरेक्ट ये वैल्यू पार्स हो जाएगी, एग्जीक्यूट करते हो तो ये वैल्यू एग्जीक्यूट हो जाएगी, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसको करते हैं एग्जीक्यूट, तो यहाँ पे देख सकते हो कमांड कंप्लीट सक्सेसफुली। अब हम एक बार डेटाबेस को अपने रिफ्रेश करते हैं, राइट क्लिक करते हैं और यहाँ रिफ्रेश का ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, देखते हैं डेटाबेस आया कि नहीं, तो देख सकते हो टेस्ट डेटाबेस नाम से डेटाबेस बन गया हमारा, ठीक है। तो एकदम सिंपल तरीके से ये डेटाबेस कैसे बनता है, सिंपल दो कीवर्ड है, एक क्रिएट एक डेटाबेस और उसके बाद डेटाबेस नेम, ठीक है। तो पेन कॉपी उठाओ और नोट डाउन कर लो। ये सारी चीज़ें वैसे भूलोगे नहीं, अगर आप एक एक बार कर लिए तो आपको भूलो भूलना है ही नहीं, ठीक है, क्योंकि बहुत सिंपल सा है। नेक्स्ट है, अब हम पहला पॉइंट यहाँ पे हमने लिखा था how to create database, तो ये मेरा डन हो गया पॉइंट। अब नेक्स्ट है how to drop database. चलो डेटाबेस को ड्रॉप करना है तो ये भी बिल्कुल सिंपल है, आपको करना ये है, लिखना है drop command, drop database and database name pass कर देना। तो मैं इसको कॉपी किया और यहाँ पे मैंने इसको पेस्ट कर दिया, ठीक है। और उसके बाद मैं इसको सिलेक्ट किया और इसको मैं कर दिया एग्जीक्यूट, ठीक है। अगेन भी देखो हमें मैसेज में आउटपुट में आया कमांड कंप्लीट सक्सेसफुली, ये सक्सेसफुल हो गया। अब एक बार इसको फिर से रिफ्रेश करते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ से गायब हो चुका है, ठीक है। तो ये दोनों हमारा कमांड बहुत सिंपल है, बहुत ईजी है। मोस्टली लोग इसको यूज़ फर्स्ट टाइम ही करते हैं और बार बार इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो हम एक बार फिर से इसको डेटाबेस को बना लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ हमने फिर से एग्जीक्यूट किया कमांड, तो डेटाबेस फिर से बनके तैयार हो गया। ओके, नाउ अब हम देखेंगे rename करना। rename करना थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है। पहली चीज़ तो कॉम्प्लेक्स इतना नहीं है, पहला वाला जो कमांड मैं बताऊंगा वो कॉम्प्लेक्स नहीं है, दूसरा कमांड थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, थोड़ा याद रखना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो चलो सबसे पहले हम देखते हैं हम rename करने के लिए। तो अब मुझे rename करना है इस टेस्ट डेटाबेस को, तो मुझे रखना क्या है टेस्ट डेटाबेस में, टेस्ट टीसी डेटाबेस रखना है, ठीक है। तो यहाँ जब भी कोई rename करने का हो, चाहे टेबल हो चाहे डेटाबेस हो, तो उस केस में आप अल्टर कमांड का यूज़ करोगे, ठीक है, अल्टर का। तो हम यहाँ लिखेंगे A L T E R alter database and space, उसके बाद यहाँ पे हम डेटाबेस नेम पास करेंगे, और उसके बाद अब देखो, अब यहाँ पे मैं लिखूँगा मॉडिफाई। मॉडिफाई लिखते ही फिर से ब्लू हो गया, ठीक है। बीच में देखो डेटाबेस ब्लैक है, फिर से ब्लू हो गया। अगेन यहाँ पे क्या है, नेम, और नेम में क्या देना है, इज इक्वल टू, अब यहाँ पे जो भी नया डेटाबेस देना हो, लेट सपोज मैं देता हूँ इसको न्यू टेस्ट डेटाबेस, ठीक है। और इतना लिखने के बाद आप इस कमांड को जब आप एग्जीक्यूट करोगे तो आप देखोगे the database name new test database has been set, मतलब सेट हो चुका है। अब जब रिफ्रेश करोगे तो टेस्ट डेटाबेस से न्यू टेस्ट डेटाबेस हो जाएगा। चलो मैं रिफ्रेश करके दिखाता हूँ। जैसे मैंने रिफ्रेश किया आप देख सकते हो न्यू टेस्ट डेटाबेस हो गया, ठीक है। तो आपको ये तीन कमांड एकदम सिंपल तरीके से समझ में आया, ठीक है। अब यहाँ पे एक रूल है, वो रूल लिखते चलो, ठीक है। पहला रूल ये है कि जब भी आप कोई डेटाबेस बनाओगे तो हमेशा डेटाबेस नेम आपका यूनिक होना चाहिए। अगर आपको इसमें थोड़ा डाउट हो रहा है तो चलो मैं आपको दिखाता हूँ। इस समय आपका डेटाबेस नेम क्या है, न्यू टेस्ट डेटाबेस। चलो अगर इसी को मैं फिर से जनरेट करता हूँ, इसको कॉपी किया और Create Database वाले पे मैं कमांड पे इसको पेस्ट करके रन कराता हूँ। इस पर मैं एग्जीक्यूट किया तो अब क्या दे दिया, database new test DB already exist, choose a different database name. मतलब कि आपका जो डेटाबेस है ये ये ऑलरेडी बना है, आपको कोई दूसरा चूज करना होगा। मतलब आपका database name must be unique, आपका डेटाबेस जो भी नेम होगा वो यूनिक होना चाहिए, ठीक है। तो आई होप कि ये तीन चीज़ें पॉइंट समझ में आई होगी और साथ साथ जो मैंने एक दो रूल बताया वो भी समझ में आया होगा, ठीक है। चलो अब एक फाइनल कमांड बताते हैं, जो एक और कमांड है जो दूसरे तरीके से आप rename कर सकते हो, जो है एग्जीक्यूशन टाइप से, ठीक है। तो उसके लिए E X E C command use करना पड़ता है, E X E C execute. यहाँ पे आप लिखो एस पी अंडर स्कोर, देखो यहाँ सजेशंस आने लगे। अब यहाँ मैं देता हूँ rename, ठीक है, rename डी बी, ये देखो आ गया नीचे सजेशन में। अब यहाँ देखो एग्जीक्यूशन ब्लू कलर से, rename डी बी ये थोड़ा सा रेड कलर से है, हल्का रेड कलर से है, ठीक है। उसके बाद अब यहाँ पे आप जो भी आपका डेटाबेस नेम है, Let suppose new test database current time में है तो इसको दिया। उसके बाद आपको कॉमा यूज़ करना है और जो भी डेटाबेस नेम रखना है आप उसको रख सकते हो। तो मैं इसे फिर से क्या करता हूँ, टेस्ट डेटाबेस से रिप्लेस कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ दिया टेस्ट डेटाबेस और इस कमांड को मैं अब एग्जीक्यूट कराऊंगा। अब मैं इसको मैंने किया एग्जीक्यूट, ये भी क्या हुआ, test database name has been set. देखो दोनों कमांड चलाने पे सेम आपको मैसेज आउटपुट में मिला है, ठीक है। अब बस यहाँ पे एक बार रिफ्रेश करोगे तो दोबारा देख सकते हो फिर से डेटाबेस नेम हमारा चेंज हो चुका है। तो इस तरीके से यहाँ पे डेटाबेस बनता है, इसी तरीके से हम डेटाबेस ड्रॉप करते हैं, इसी तरीके से हम डेटाबेस को rename करते हैं। I hope कि ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही होगी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमें बेशक कमेंट में दे सकते हैं। अब एक फ़ाइनल चीज़ मैं बताने चल रहा हूँ कि अगर आपको मान लो Query नहीं पता, तो अगर आपको यूआई के थ्रू डेटाबेस बनाना है तो कैसे बनाओगे, तो चलो वो भी सीख लेते हैं। तो करना कुछ नहीं है, यूआई हैंडल करना सबसे सिंपल है। अगर आप डेवलपर हो, ठीक है, और आप यूआई यूज़ करके बनाते हो ना, तो सबसे सिंपल काम है आपको डेटाबेस बनाना। सिंपली क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है, यहाँ पे आ जाएगा न्यू डेटाबेस, क्लिक कर दोगे तो थोड़ी देर वेट करना है, कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको पॉपअप खुल जाएगा, ठीक है। अब इस पॉपअप पे आपको नेम देना, लेट सपोज मैं देता हूँ Testy Codeiz underscore D B. आप देख सकते हो यहाँ पे डेटाबेस बन रहा है, साथ में हमारे डेटाबेस की एक लॉग फाइल भी बन रही है। अब ये लॉग फाइल क्या होती है, इसको भी मैं आने वाले वीडियो में आपका डाउट क्लियर कर दूंगा। एक होता है डॉट एम डी एफ फाइल होता है, एक डॉट लॉग फाइल होता है। इन सारी फाइलों को कैसे वर्क करते हैं ये सारी चीज़ मैं समझा दूंगा, ठीक है। और अब इसके बाद आपको करना कुछ नहीं, आप सिंपली यहाँ पर ओके करोगे, आपका डेटाबेस बनके तैयार हो जाएगा। अगर कुछ आपको मैनिपुलेशन करना है अपने डेटाबेस में, लाइक लॉजिकल नेम चेंज करना है या फाइल टाइप चेंज करना है, देखो फाइल टाइप बेसिकली रॉस फॉर्म में होता है, ठीक है, रॉस डेटा। और दूसरी चीज़ फाइल ग्रुप इसकी बाय डिफ़ॉल्ट प्राइमरी होती है और इसका जो इनिशियल साइज होता है एट एम बी का होता है। अगर बढ़ाना चाहो तो डबल क्लिक करके बढ़ा सकते हो। ऑल्दो जो होता है, ऑल्दो ये बेसिकली मैक्सिमाइज होता है। एक सेकेंड, थोड़ा सा इसको और ऐसे करते हैं, इसकी स्क्रीन बड़ी करते हैं, ठीक है। अब थोड़ा सा अच्छा सा आपको दिखेगा, ओके। और यहाँ पे आपको पाथ दिख जाएगा कहाँ पे ये पाथ बन रहा है, और फाइल नेम जो भी देना चाहो वो दे सकते हो। और यहाँ पर ये सारी चीज़ अगर आप डबल क्लिक करोगे, यहाँ पर चूज का ऑप्शन पे आओगे तो यहाँ पे आप चेंज कर सकते हो, enable all percentage wise, megabyte wise, तो सारी चीज़ें कस्टमाइजेशन यहाँ से इन्हें आसानी से हो जाएगी। बट मैं रिकमेंड करूँगा आप बिगनर हो तो आपको ये जानने की ज़रूरत नहीं है, आप चुप मार के इसको सिर्फ ओके कर देना और थोड़ी देर वेट करना, आपका नया डेटाबेस बन जाएगा। Testy Codeiz डीबी नाम से देखो बनकर तैयार हो गया, ठीक है। अब आपको ड्रॉप करना है यहाँ से, तो सिंपली राइट क्लिक करो, यहाँ से डिलीट का ऑप्शन आएगा, ये ड्रॉप होता है। rename करना हो तो rename हो जाएगा। फिलहाल मैं इसे करता हूँ ड्रॉप, डिलीट पे क्लिक किया और यहाँ पे चूज एग्जिस्टिंग कनेक्शन। जब भी ड्रॉप करना, क्या आपका डेटाबेस किसी और चीज़ से कनेक्टेड तो नहीं है? अगर आपको कनेक्टेड है तो आप यहाँ से क्लोज एग्जिस्टिंग कनेक्शन पे क्लिक करके ओके कर दोगे तो आपका डेटाबेस जहाँ जहाँ कनेक्टेड होगा वहाँ से भी डिस्ट्रॉय हो जाएगा। ठीक है, तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप कि इतनी सी चीज़ समझ में आई होगी, इसीलिए बहुत छोटे छोटे वीडियो बनाऊंगा जिससे कि आपको आसानी से समझ में आए। कोई प्रॉब्लम हो, कोई डाउट हो, कमेंट करें, हम आपको पूरे सपोर्ट करेंगे। ठीक है, तो मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, keep practice, keep coding, take care.